इस वीडियो में हम Number line की बात करेंगे कि Number line क्या है और इस पर नंबर्स को कैसे ड्रा किया जाता है। तो Number line का मतलब है कि एक स्ट्रेट लाइन, इस स्ट्रेट लाइन हो और इसके दोनों साइड्स पे एरो हो। एक स्ट्रेट लाइन जिसकी दोनों साइड्स पे एरो हो। इन एरोस का मतलब होता है फॉर हेड। इन एरोस को कहते हैं फॉर एवर। ठीक है, फॉर एवर का मतलब क्या कि ये लाइन चल रही है, इस तरह इस लाइन को हम और मज़ीद बढ़ा सकते हैं, सो ऑन। इस लाइन के सेंटर में ज़ीरो होता है। इस सेंटर में जहाँ पे वैल्यू ज़ीरो होती है इसको कहते हैं ओरिजिन। ओरिजिन की राइट साइड पे सारी वैल्यूज पॉजिटिव नंबर होते हैं। मतलब क्या कि राइट साइड पे इक्वली डिस्टेंस पे पॉजिटिव नंबर्स होते हैं, one two three four five six and so on. और इसकी लेफ्ट साइड पे नेगेटिव नंबर्स होते हैं, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five. अब ये जो सारे नंबर्स ड्रा किए गए हैं इनके दरमियान ये जो स्पेस है ये इक्वली होती है। ठीक है कि हम एक स्केल लेते हैं और ये स्पेस, ये जो जगह आ रही है ये इक्वल होती है हर नंबर के दरमियान। अब इस Number line के बनाने का मकसद क्या है? मकसद ये है कि अगर हमें देखना पड़े कि कौन सा नंबर दूसरे नंबर से बड़ा है या छोटा है तो वो हम इस Number line से देख सकते हैं। Number line पे अगर आप राइट साइड की तरफ मूव करेंगे तो इसका मतलब है कि राइट साइड की तरफ सारे नंबर्स क्या हैं, ग्रेटर हैं, बड़े हैं। और अगर हम लेफ़्ट साइड की तरफ मूव करेंगे तो इसका मतलब है हम लेस की तरफ मूव कर रहे हैं। It's means minus two less than है, माइनस टू जो है सॉरी ग्रेटर देन है माइनस फाइव से। जैसे जैसे आगे मूव करते रहेंगे नंबर लेस होते जाएंगे और अगर इस साइड पे मूव करें तो नंबर ग्रेटर होते जाएंगे। टू जो होगा वो फाइव से लेस होगा, फाइव जो होगा वो टू से ग्रेटर होगा। लेकिन इस साइड पे माइनस फाइव लेस देन होगा माइनस टू पे, तो लेफ्ट साइड की तरफ मूव करें तो नंबर लेस होते जाएंगे और राइट साइड, साइड की तरफ मूव करेंगे तो नंबर ग्रेटर होते जाएंगे। अब नंबर्स को इस Number line पे कैसे ड्रा किया जाता है तो वो हम देखते हैं। फर्स्ट पार्ट है स्टूडेंट, नंबर हमें गिवन है टू डिवाइड बाय थ्री।
अब टू डिवाइड बाय थ्री का मतलब ये है कि जो थ्री है जिसको हम डिनोमिनेटर कहते हैं और ऊपर वाले नंबर को नॉमिनेटर कहते हैं। नॉमिनेटर छोटा है, डिनोमिनेटर बड़ा है। अगर कोई ऐसा नंबर आ जाए जिसका डिनोमिनेटर बड़ा हो, मतलब डिवाइड में वैल्यू बड़ी हो, तो वो नंबर हमेशा ज़ीरो और वन के दरमियान लाई करेगा। तो इसको अब हम कैसे लाई करवाएंगे? सबसे पहले हम एक Number line शो करेंगे। ये हमने एक Number line शो कर ली, इसकी दोनों साइड्स पे एरो बनाएंगे। अब एरो बनाने के बाद सेंटर में, ठीक है, ये एक लाइन लगाएंगे, ठीक है, बिल्कुल आपने इसको सेंटर में से कट करना है। आप एक स्केल यूज़ कर लें और सेंटर में से उसको कट करें, वहाँ पे लिखें ज़ीरो। अब राइट साइड पे, ठीक है, हमने क्या लेनी है, नंबर्स लेने हैं। इधर लेते हैं वन, इसलिए इक्वली यहाँ पे डिस्टेंस पे हम लेते हैं माइनस वन, फिर लेते हैं यहाँ पे टू और इस साइड पे लेते हैं माइनस टू, यहाँ पे लेते हैं थ्री और इधर लेते हैं माइनस थ्री। इक्वली आपने डिस्टेंस रखना है, आप अपने स्केल से करेंगे तो ये इक्वली डिस्टेंस पे आएंगे। ये करने के बाद अब देखें, सबसे पहली बात कि डिनोमिनेटर अगर बड़ा है तो नंबर ज़ीरो और वन के दरमियान लाई करेगा, ये बात है। सेकंड बात क्या, सेकंड ये है कि जो डिनोमिनेटर है, जितना नंबर है, अगर थ्री है तो इसका मतलब है ज़ीरो और वन के दरमियान हमने तीन पार्ट बनाने हैं, तीन हिस्से बनाने हैं। तो कैसे बनाएंगे? देखें, वन लाइन लगा दी एंड टू लाइन लगा दी, तो कितने पार्ट बन गए, वन टू थ्री। इसका मतलब है जो नंबर गिवन होगा उसके हम उससे एक नंबर लेस यहाँ पर पार्ट्स बनाएंगे। तो ये पार्ट्स हमने बना लिए तीन। इसके बाद क्या करना है, डी नॉमी और नॉमिनेटर को देखना है। नॉमिनेटर क्या, टू। नॉमिनेटर से ज़ीरो की तरफ आपने काउंट करके जाना है। कहाँ पे जाना है, टू पे। तो ये ज़ीरो, ये वन और ये क्या आ गया, टू। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम टू पर जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे एक इस तरह लंबी लाइन बना देंगे और इसके ऊपर लिख देंगे टू डिवाइड बाय थ्री। तो इस तरह हम नंबर्स को ड्रा करेंगे। सपोज करते हैं स्टूडेंट, अगर नंबर हमारे पास आ जाए, ठीक है, फाइव डिवाइड बाय टू। अब ये हमारे पास एक नंबर आ गया है, ठीक है। अब हम इस नंबर को ड्रा करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे? सबसे पहले एक Number line बनाएंगे, हमने बना ली एक Number line, ठीक है। सेंटर में क्या रखेंगे, ज़ीरो। इस साइड पे, राइट साइड पे सारे पॉजिटिव नंबर्स आएंगे।
और लेफ्ट साइड पे नेगेटिव नंबर्स आएंगे और सारे नंबर इक्वली डिस्टेंस पे होंगे। ये बात की। फिर देखें नीचे डिनोमिनेटर, यहाँ पे तो छोटा है, सपोज करते हैं हम बड़ा करते हैं, ठीक है, हम यहाँ पे लिखते हैं फाइव और ऊपर लिखते हैं टू, ठीक है। पहले हम इस एग्जाम्पल को समझते हैं, टू डिवाइड बाय फाइव करते हैं। अब डिनोमिनेटर बड़ा हो गया, नंबर कहाँ लाई करेगा, ज़ीरो और वन के दरमियान। कितने पार्ट्स होने चाहिए, फाइव पार्ट, तो कितनी लाइंस लगाएंगे, एक कम, four, one two three four, one two three four. अब पार्ट गिने कितने बने, one two three four five, five parts बन गए। ऊपर नॉमिनेटर क्या है तो काउंट करेंगे, ज़ीरो वन टू, टू है ना, तो ये नंबर यहाँ पे लाइक करेगा, तो क्या लिखेंगे, टू डिवाइड बाय फाइव। इसके बाद स्टूडेंट नंबर आता है जो नेक्स्ट नंबर हमारे पास है, ठीक है। ये तो एग्जाम्पल थी कि डिनोमिनेटर बड़ा होगा तो हम नंबर्स को ऐसे ड्रा करेंगे। अब हम देखते हैं कि हमारे पास एक नंबर आया है, ठीक है, जो सेकंड पार्ट है वो है minus four divide by five. Minus four divide by five को हमने करना है ड्रा। तो अब हम देखें इसमें भी जो डिनोमिनेटर है वो बड़ा है, लेकिन नंबर क्या है, नेगेटिव है। तो सबसे पहले हम एक Number line को ड्रा कर लेते हैं, उसके सेंटर में लगाते हैं ज़ीरो, राइट साइड पे positive number one two three four और लेफ्ट साइड पे negative number minus one minus two minus three and minus four. ये आगे अब देखिए स्टूडेंट नंबर नेगेटिव है तो ये किस तरफ जाएगा, लेस की तरफ, मतलब लेफ्ट साइड की तरफ जाएगा। ज़ीरो और वन के दरमियान आएगा, क्यों, नीचे नंबर क्या है, फाइव है, डिनोमिनेटर बड़ा हुआ तो नंबर कहाँ लाई करेगा, ज़ीरो और माइनस वन के दरमियान। अब हमने, ठीक है, यहाँ पे कितने पार्ट्स बनाने हैं, फाइव पार्ट्स बनाने हैं। तो फाइव पार्ट्स कैसे बनेंगे, हम फोर लाइंस लगाएंगे, वन टू थ्री एंड फोर। तो पार्ट्स कितने बन गए, one two three four and five. और नंबर क्या है, फोर, तो यहाँ से काउंटिंग करनी है, zero one two three four. तो यहाँ पे जाके हम नंबर को ड्रा करेंगे, minus four divide by five. तो इस तरह हमने नंबर को ड्रा कर लिया। अब हम चलते हैं थर्ड पार्ट की तरफ कि थर्ड पार्ट क्या है। तो थर्ड पार्ट है, जो थर्ड पार्ट हमें गिवन है वो है वन थ्री डिवाइड बाय फोर, ठीक है। ये क्या है, वन क्या है, वन क्वोशेंट है, रिमाइंडर डिवाइड बाय डिवाइज़र, तो रिमाइंडर थ्री है, ठीक है। ये क्या है, डिवाइज़र है। क्वोशेंट का मतलब क्या कि फोर को हमने डिवाइड किया था, ठीक है, और जो डिवाइड किया था वो वन टाइम डिवाइड हुआ था, जो रिमाइंडर बाकी बचा था वो क्या आया था, थ्री। इसको सही कहते हैं, इसको कहते हैं कि जिससे हमने नंबर से तकसीम किया है। तो अब हम इसको ड्रा करना चाहते हैं, तो इसको कैसे ड्रा करेंगे? सबसे पहले हम एक Number line बनाएंगे। तो ये हमने एक Number line बना ली। Number line के सेंटर में, सेंटर में क्या रखेंगे, ज़ीरो, और यहाँ पे राइट साइड की तरफ वैल्यूज़ पॉजिटिव आएंगी और लेफ़्ट साइड की तरफ वैल्यूज़ नेगेटिव आएंगी। आपने ये स्केल से बनानी है ताकि ये इक्वली डिस्टेंस पे आए। अब ये नंबर्स कैसे ड्रा करेंगे? आपने इस नंबर को देखना है, मतलब आपने क्वोशेंट को देखना है। अगर वो वन है तो इसका मतलब है ये वन और टू के दरमियान ये नंबर जा रहा है। अगर यहाँ पे टू होता तो वो टू और थ्री के दरमियान लाई करेगा। अगर फोर होता तो फिर वो फोर और फाइव के दरमियान लाई करता। तो ये वन है, इसका मतलब है ये वन और टू के दरमियान लाई करेगा। कितने पार्ट्स बनाने हैं? फोर पार्ट बनाने हैं। तो फोर पार्ट्स के लिए कितनी लाइंस लगाएंगे? तीन लाइन, वन टू थ्री। ये भी इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होंगी, ठीक है, इनका डिस्टेंस भी सेम होना चाहिए। तो one two three four, four part बन गए। नंबर क्या है जी? थ्री है। तो यहाँ से काउंटिंग करनी है, one two zero one two and क्या आ जाएगा, थ्री। तो ये क्या बन गया, one quotient remainder divide by divisor, one three divide by four आ गया है। इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है, फोर है minus two quotient remainder divide by divisor. इसको अब हमने ड्रा करना है। सबसे पहले, सबसे पहले एक Number line बनाएंगे। ये Number line बना ली, सेंटर में लिखेंगे ज़ीरो, इधर क्या आएगा, वन टू थ्री, इधर क्या आएगा, minus one minus two minus three. Number कहाँ है जी, माइनस टू से थ्री की तरफ जा रहा है। कितनी लाइंस बनानी है, एट लाइंस, मतलब एट पार्ट्स बनाने हैं, सेवन लाइंस लगानी है। One two three four five six seven. आपने इक्वली डिस्टेंस पे रखना है। माइनस टू को ज़ीरो वैल्यू देनी है, यहाँ से काउंट करना है, zero one two three four five. तो फाइव पे क्या बन गया, minus two minus two five divide by eight. तो ये यहाँ पे ड्रा होगा। इसके बाद नेक्स्ट जो है फाइव पार्ट, वो क्या है, two three divide by four.
इसको अब कैसे लाइन ड्रा करेंगे? सबसे पहले एक Number line बना ली, सेंटर में रखा ज़ीरो, इस साइड पे positive number one two three, minus one minus two minus three, ये आ गया टू, ठीक है, टू और थ्री के दरमियान आ रहा है, ठीक है। और कितनी लाइन पार्ट्स होने चाहिए? फोर पार्ट, तो कितनी लाइंस आएंगी? तीन, वन टू थ्री बन गई। काउंट करते हैं, इसको ज़ीरो देते हैं, ज़ीरो वन टू थ्री, तो इधर नंबर क्या आएगा? Two three divide by four. तो ऐसे नंबर्स को हम ड्रा करेंगे। अब देखते हैं स्टूडेंट, अगर नंबर हमारे पास स्क्वायर रूट में आता है, ठीक है, और उसका स्क्वायर रूट भी नहीं है, तो उसको हम कैसे ड्रा करेंगे? जैसे नंबर है सिक्स पार्ट है स्क्वायर रूट फाइव। अब स्क्वायर रूट फाइव को हमने ड्रा करना है किस पे? Number line पे। सबसे पहले देखें, इसको हम ड्रा करने के लिए पिथागोरस थ्योरम यूज़ करेंगे। क्या यूज़ करेंगे? Pythagoras theorem. Pythagoras theorem use करेंगे। पिथागोरस थ्योरम क्या कहता है? पिथागोरस थ्योरम कहता है hypotenuse square is equal to perpendicular square. मतलब क्या कि सपोज करते हैं हमारे पास एक ट्राई एंगल है, ये एक ट्राई एंगल है, कौन सी? राइट एंगल ट्राई एंगल, ठीक है, जिसमें एक एंगल नाइन्टी का है, ठीक है। वहाँ पे इस लाइन को हम हाइपोटेनियस कहते हैं, इसको हम बेस कहते हैं, इसको हम परपेंडिकुलर कहते हैं, ठीक है। अब देखो, हम बनाना चाहते हैं स्टूडेंट्स स्क्वायर रूट फाइव, तो कैसे बना सकते हैं? हाइपोटेनियस जो है वो आना चाहिए स्क्वायर रूट फाइव, तो कैसे आएगा? देखो, अगर मैं कह दूं बेस जो है वो हमारे पास है टू, बेस क्या है टू, और परपेंडिकुलर वैल्यू है वन, ठीक है। क्यों ली? अब देखो बेस टू, टू का स्क्वायर फोर प्लस वन का स्क्वायर वन, तो four plus one equals to five, तो फाइव आ गया। फिर जब स्क्वायर लेंगे तो ये स्क्वायर रूट में स्क्वायर रूट फाइव आ जाएगा। कैसे? देखो हम पुट करते हैं, hypotenuse square is equal to base two square plus one square, two two are four plus one equal to five, hypotenuse square. अब हम क्या ले लेते हैं, हम ले लेते हैं दोनों साइड पे स्क्वायर रूट, तो ये ख़त्म हो गया। इसका मतलब है कि हाइपोटेनियस क्या आ गया, स्क्वायर रूट फाइव आ गया। तो सबसे पहले स्टूडेंट आपने इस तरह सॉल्व करना है। इसके बाद आपने क्या करना है, इसके बाद आपने बनानी है Number line. ये बना ली मैंने Number line, सेंटर में रखना है ज़ीरो, इस साइड पे वन, इस साइड पे टू, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे minus one, minus two and minus three.
सबसे पहले स्टूडेंट देखें बेस क्या है टू, तो सबसे पहले हम बेस को सिलेक्ट करेंगे। बेस कहाँ है? ज़ीरो से टू के दरमियान है, ज़ीरो टू टू ये हमारे पास बन गई है बेस। अब ये वाला जो डिस्टेंस है, परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या है? वन, मतलब ज़ीरो टू वन इतनी जो डिस्टेंस है वो आपने यहाँ पे ड्रा करना है। कितना? सेम इतना, ठीक है, इतना आपने यहाँ पे ड्रा करना है। तो ये मैंने ड्रा कर लिया, ठीक है, आप स्केल से करेंगे ड्रा। ये बन गई जी वन और ये वैल्यू यहाँ तक बन गई है टू। तो फिर ये वैल्यू क्या होगी जो अभी हम निकाल के लाए हैं, स्क्वायर रूट फाइव आ गई, ठीक है। अब स्क्वायर रूट फाइव को इस लाइन पे कैसे ड्रा करेंगे? आप कंपास लेंगे, कंपास का मतलब क्या? पुरकार। पुरकार को यहाँ से लेके यहाँ तक उसको नोक को खोलेंगे, खोलने के बाद यहाँ पे रख के आप यहाँ पे एक कर्व ड्रा करेंगे। क्या ड्रा करेंगे? एक कर्व ड्रा करेंगे। कर्व कुछ ऐसी बनेगी और जहाँ पे वो Number line को टच करेगी वो वैल्यू क्या होगी? स्क्वायर रूट फाइव। तो इस नंबर को ऐसे ड्रा करना है। स्टूडेंट सपोज करते हैं हम एक और एग्जांपल करते हैं स्क्वायर रूट में, ठीक है। हम कहते हैं एक नंबर है हमारे पास, ठीक है, सपोज करें वो नंबर है स्क्वायर रूट टू। अब स्क्वायर रूट टू का स्क्वायर नहीं होता तो इसको हमने ड्रा करना है। तो सबसे पहले हम क्या बनाएंगे? एक राइट एंगल ट्राइंगल बना ली, ठीक है। पिथागोरस थ्योरम लगाएंगे। पिथागोरस थ्योरम क्या कहता है कि हाइपोटेनियस का जो स्क्वायर होता है वो इक्वल होता है base square plus perpendicular square, equal आ गया। हाइपोटेनियस क्या आना चाहिए जी? स्क्वायर रूट टू आना चाहिए। तो कैसे आ सकता है? अगर मैं बेस को भी वन ले लूँ और परपेंडिकुलर को भी वन ले लूँ तो one square plus one square equal to two hypotenuse square. तो स्क्वायर को ख़त्म करेंगे तो क्या आ जाएगा? स्क्वायर रूट टू। तो इसको कैसे ड्रा करेंगे? सबसे पहले आप एक Number line बनाएंगे, सेंटर सेंटर में रखेंगे ज़ीरो, इस साइड पे पॉजिटिव नंबर, इस साइड पे नेगेटिव नंबर, और इक्वली आपने डिस्टेंस लेना है, ठीक है, स्केल से ये बनानी है। इसके बाद स्क्वायर रूट टू हमने ड्रा करना है, बेस क्या है? वन, मतलब इसके ये हुआ कि ये यहाँ तक है और परपेंडिकुलर भी वन है, मतलब इतनी ही लाइन हमने यहाँ पे भी ड्रा करनी है। फिर हमारे पास ये क्या आ गई? स्क्वायर रूट टू आ गया। यहाँ से लेके यहाँ तक हमने अपनी कंपास मतलब पुरकार को ओपन करना है, यहाँ पे रख के, ठीक है, हमने यहाँ से एक कर्व बनानी है। तो जब वो कर्व बनाते हैं तो वो ये वैल्यू देती है जिसको हम क्या कहते हैं, ये क्या आ गया? स्क्वायर रूट टू आ गया है। तो इस तरह नंबर्स को हम Number line पे ड्रा कर सकते हैं। कौन से नंबर को? रियल नंबर को, मतलब जो डेसिमल में है, जो फ्रैक्शन में है, जो पॉजिटिव नंबर हैं, जो नेगेटिव नंबर हैं, इन तमाम नंबर्स को हम Number line पे ड्रा कर सकते हैं।